Hello friend, this is Mukesh from Unacademy. Laxmikanth की सीरीज में आपका स्वागत है। हमने जो है अभी तक जो है चार या पांच जो है लेक्चर बना रखे हैं और इस मंथ से हम फिर से इस सीरीज़ को स्टार्ट कर रहे हैं। आप सारी सीरीज के सारे लेक्चर देखोगे, समझ में आया? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है लक्ष्मीकांत। चैप्टर वाइज चैप्टर मैं आपको क्या कर रहा हूँ, समरी दे रहा हूँ जो आपके किसी भी एग्जाम के लिए क्या हो सकती है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती है। स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। <clears throat> आज की क्लास है वो है अमेंडमेंट ऑफ the constitution पे। किस पे? अमेंडमेंट ऑफ the constitution. इसमें दो तीन तरह के सवाल आते रहते हैं कि भैया <laughs> constitution को अमेंडमेंट करना है तो कौन सा प्रोसीजर होता है, क्या ये स्पेशल मेजॉरिटी से होता है, क्या ये सिंपल मेजॉरिटी से हो सकता है, कौन कौन से सदन से इसको पारित किया जा सकता है, क्या राष्ट्रपति साहब को हर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में अपनी एसेंट देने की ज़रूरत है कि नहीं है। इस तरह के क्वेश्चन वो घुमा घुमा के पूछते हैं। इन सारे क्वेश्चनों का हम आज के करेंगे सॉल्यूशन जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले अगर हम देखें कि भारत का जो संविधान को अमेंडमेंट करने का, देखो अमेंडमेंट जो है एक होता है सिंपल अमेंडमेंट जिसमें जो है संविधान का अमेंडमेंट नहीं किया जाता है, अलग अलग कानून बनाए जाते हैं। लेकिन आज हम क्या पढ़ रहे हैं, amendment of the constitution, specially constitution का अमेंडमेंट किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता है। अगर हम इसमें कहें तो ये ना ही अमेरिका की तरह बहुत टफ है, क्योंकि क्या है इसमें काफ़ी ऐसी प्रोसेस है जो पार्लियामेंट अपने लेवल पे कर लेती है, और ना ही ये बहुत सरल है जैसे कि ब्रिटेन में। तो हमारा क्या है, ना ही ज़्यादा कठिन है ना ही ज़्यादा सरल है, किसको, constitution को अमेंडमेंट करने का प्रोसीजर। ठीक है, तो यही सबसे पहले लिखा है कि amendment of Indian constitution is neither as easy as Britain और डिफिकल्ट एज इन यूएसए। इसका मतलब क्या है, यूएसए में जो है संविधान को अमेंड करना क्या है, बहुत ही मुश्किल है, क्लियर, और ब्रिटेन में बहुत आसान है। और इन दोनों के बीच में क्या है, इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। <coughs> अब आप हम देखें कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किस में आता है, ये हमारे आर्टिकल 368 में आता है। और आर्टिकल 368 में दो तरह के प्रोसीजर बताए गए हैं कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंडमेंट करने के, जिसको हम आगे चल के पढ़ेंगे। क्लियर। पार्ट नंबर कौन सा होता है, ये 20वां पार्ट होता है। और इसमें ये साफ साफ लिखा गया है कि संविधान को अमेंडमेंट करने की पावर केवल और केवल किसके पास है, पार्लियामेंट के पास है। देखो लिखा हुआ है पार्लियामेंट के पास है, और यही आपको याद रखना है। कोई भी स्टेट, स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट नहीं कर सकती। हमेशा याद रखना, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट कौन करेगा, पार्लियामेंट ही करेगी। Clear. However, the parliament can not amend the those provision for the basic structure. हमारा संविधान को अमेंडमेंट किया जा सकता है, किसके द्वारा किया जा सकता है, पार्लियामेंट के द्वारा किया जा सकता है, हम सबको पता है। लेकिन जो संविधान के बेसिक स्ट्रक्चर है, मूल ढांचा जो है उसको आप नहीं अमेंड कर सकते हो। ये हमें कहां से पता चला? केशवानंदा भारती केस से पता चला। और ये केस तो अब आपको रट गया होगा कि इस केस ने क्या करा था, संविधान का बेसिक स्ट्रक्चर के बारे में बोला था। अभी संविधान का बेसिक स्ट्रक्चर क्या होता है, आने वाली सीरीज में मैं क्या करूंगा, चैप्टर में आपको बेसिक स्ट्रक्चर का एक अलग से वीडियो बना दूंगा, तब आपको ज़्यादा समझ में आएगा। यहाँ तक सबको समझ में आया? तो अभी हमने मोटी मोटी भैया क्या बातें देखी, तीन बातें देखी कि भारत का जो संविधान है ना ही ये अमेरिका की तरह उतना क्या कहते हैं कॉम्प्लेक्स है कि इसको अमेंड ना किया जा सके, और ना ही इतना सरल है ब्रिटिश की तरह, ये बीच में आता है। दूसरी बात हमने देखी, संविधान में 368 आर्टिकल में लिखा हुआ है, पार्ट नंबर 20 में लिखा हुआ है कि संविधान को कैसे अमेंडमेंट किया जा सके, और ये पावर किसको दे रखी है, केवल केवल पार्लियामेंट को दे रखी है। तीसरा पॉइंट हमने देखा कि पार्लियामेंट को ये पावर दे रखी है, इसका मतलब नहीं पार्लियामेंट पूरे संविधान को अमेंड कर सके, बेसिक स्ट्रक्चर को अमेंड नहीं कर सकते हैं। यहां तक क्लियर है सभी को? आगे बढ़ो। प्रोसीजर क्या क्या हो सकता है? प्रोसीजर में आपको पता है पार्लियामेंट, ठीक है। अब भैया पार्लियामेंट में आपको पता है दो सदन होते हैं, एक होता है लोकसभा, एक होता है राज्यसभा। तो अगर संविधान को अमेंडमेंट करना है तो जरूरी नहीं कि ये चीज केवल एक ही सदन से हो, चाहे लोकसभा से हो चाहे राज्यसभा से, कोई भी एक सदन जो है संविधान को अमेंडमेंट करने की दिशा में पहला कदम उठा सकता है, अर्थात वो प्रस्ताव रख सकता है संविधान को अमेंडमेंट करने का। जिस तरीके से मैं आपको आगे चल के मनी बिल पढ़ाऊंगा, मनी बिल में क्या होता है कि मनी बिल केवल केवल क्या होगा, लोकसभा से ही ओरिजिनेट होता है, क्लियर। लेकिन constitutional amendment either of the house होता है, मतलब चाहे लोकसभा से आ जाए चाहे राज्यसभा से आ जाए, कोई भी दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन क्या आएगा, संविधान का अमेंडमेंट कैसे किया जा सकता है, किस हाउस के द्वारा किया जा सकता है, आइदर ऑफ द हाउस, तो आइदर ऑफ हाउस में आप टिक लगाओगे, ठीक है ना। अब ये देखो, ये लिखा हुआ आइदर ऑफ द हाउस, मतलब चाहे लोकसभा हो चाहे राज्यसभा हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, दोनों के पास अधिकार है इसे इनिशिएट करने का। दूसरा, the bill can be introduce by either by the minister और by a private member, does not require the prior permission of the president. अगली चीज हमें आपको ये याद रखनी है कि संविधान को अगर हमें अमेंड करना है तो जरूरी नहीं इसका प्रस्ताव केवल मिनिस्टर लेके आए, प्राइवेट मेंबर भी ला सकते हैं। अब आप सोचोगे प्राइवेट मेंबर क्या होते हैं? प्राइवेट मेंबर का मतलब जो एग्जीक्यूटिव का पार्ट नहीं है, जो मिनिस्टर नहीं है, समझ में आ गए, तो वो क्या कहलाएंगे, पार्ल जो क्या कहेंगे, प्राइवेट मेंबर कहलाएंगे। तो इसमें प्राइवेट मेंबर भी ला सकता है संविधान को संशोधन करने के लिए प्रस्ताव, और मिनिस्टर भी ला सकता है, पहली बात। दूसरी बात जो है, इसमें प्रेसिडेंट की प्रायर रिकमेंडेशन लेनी जरूरी नहीं है।
समझ में आ गया? जैसे कि हमने आपको दूसरे या तीसरे लेक्चर में पढ़ाया था कि इंटरनल रीएडजस्टमेंट जब भी होता है तो प्रेसिडेंट की प्रायर क्या लेनी पड़ती है, इंफॉर्मेशन लेनी पड़ती है, याद आ रहा है ना। लेकिन संविधान को अमेंड करने के लिए प्रेसिडेंट की प्रायर अनुमति लेना जरूरी नहीं है, अनिवार्य नहीं है। याद हो गया अगला पॉइंट? यहां पे बहुत ज्यादा बच्चे गलती करते हैं। अगला point, the bill must be pass by each house of by the special majority. प्रत्येक हाउस से, दोनों सदनों से, अलग अलग, लोकसभा से, राज्यसभा से, या राज्यसभा या लोकसभा, दोनों से ही जो है constitutional amendment bill special majority से पास होना चाहिए। ये नहीं कि केवल लोकसभा ने कर दिया और राज्यसभा ने नहीं करा, दोनों से पास होगा तभी क्या होगा, वो प्रेसिडेंट के पास जाएगा। यहां तक क्लियर है? और <clears throat> जैसे कोई हमारा कोई सिंपल लॉ होता है, सिंपल कानून होता है, तो उसमें हम क्या करते हैं, देखते हैं कि भैया लोकसभा से पारित होता है, लोकसभा से पारित होके क्या जाता है, लोकसभा से राज्यसभा में जाता है। राज्यसभा मैक्सिमम छह महीने उसको रख सकती है। अगर छह महीने के बाद दोबारा चले गया और तब भी राज्यसभा नहीं मांग रही है तो क्या करते हैं, जॉइंट सिटिंग का प्रावधान होता है। लेकिन याद रखना, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में जॉइंट सिटिंग का प्रावधान नहीं है। कॉमन सेंस लगाओ कि अगर यहां पे जॉइंट सिटिंग का प्रावधान होता तो भैया दोनों सदनों की स्पेशल मेजॉरिटी का कोई मतलब नहीं रहा। जैसे कि फॉर एग्जांपल कोई एक कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल है, लोकसभा ने पारित कर दिया, राज्यसभा पारित नहीं कर रही है, तो राज्यसभा पारित नहीं कर रही है, इसका मतलब क्या है कि वो राज्यसभा में जब तक स्पेशल मेजॉरिटी से पारित नहीं होगा प्रेसिडेंट के पास नहीं जाएगा, यही नियम है। और सोचो अगर आप उसमें क्या करते हो, जॉइंट सिटिंग का प्रावधान करा देते हो तो क्या होता है, जॉइंट सिटिंग में दोनों मिलके क्या करते हैं, वोटिंग करते हैं। लोकसभा के सदस्यों की संख्या ज्यादा होती है तो अल्टीमेटली क्या होगा, लोकसभा वाले क्या करेंगे, जिता देंगे उस बिल को। समझ में आया? मतलब जो काम राज्यसभा नहीं कर पाई उसको बाईपास वे में क्या कर दिया, खुद ही करा दिया। तो भैया कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की वो वाली बात रही नहीं कि दोनों सदनों से अलग अलग पास होना चाहिए, वो भी स्पेशल मेजॉरिटी से। समझ में आ गया? इसीलिए यहां पे क्या है, जॉइंट सिटिंग का प्रावधान नहीं है। क्रिस्टल क्लियर सबके दिमाग में? सबसे पहले हमने क्या पढ़ा कि भैया कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल को किसी भी हाउस में इंट्रोड्यूस किया जा सकता है। दूसरा हमने क्या पढ़ा कि इसे चाहे मिनिस्टर चाहे कोई प्राइवेट मेंबर कोई भी इनिशिएट कर सकता है। तीसरा हमने क्या पढ़ा भैया, इसमें प्रायर प्रेसिडेंट की पूर्व अनुमति की जरूरत नहीं पड़ती है। और चौथा पॉइंट हमने क्या देखा कि भैया इसको दोनों हाउस से आपको अलग-अलग स्पेशल मेजॉरिटी से पास कराना होगा। और पांचवा पॉइंट हमने क्या देखा कि भैया यहाँ पे जॉइंट सिटिंग का कोई भी प्रावधान नहीं होता है। मैं बार-बार चिल्ला चिल्ला के बोल रहा हूँ, ये पॉइंट आप जब एग्जाम में पता नहीं क्यों गलत कर देते हो। क्रिस्टल क्लियर हो गया सभी को? कमेंट लिखते रहना कि लेक्चर कैसा लग रहा है कैसा नहीं लग रहा है, और कोई भी दिक्कत हो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो आप। अगला चीज, अब भैया मैं स्पेशल मेजॉरिटी चिल्ला रहा हूं, स्पेशल मेजॉरिटी होती क्या है समझो। स्पेशल मेजॉरिटी का मतलब होता है दो चीजें यहां पे देखनी पड़ेंगी। पहला देखना पड़ेगा कि 50% of the total membership of the house, total membership समझते हो ना कि भैया जितनी उसकी क्या है टोटल क्या है मेंबरशिप है वो, प्लस जिस दिन वोटिंग हो रही है उस दिन जितने लोग आए हैं उसका टू बाई थर्ड, ये दोनों होना क्या है अनिवार्य है। पहला क्या है भैया, एंड लगाए देखो, 50% of the total membership of the house and majority of the two third of the member of the house present and the voting. मान लेते हैं कि भैया कि ये लोकसभा से मान लो पास हो रहा है, ठीक है, तो लोकसभा की जो टोटल मेंबरशिप होगी क्या होगी, टोटल मेंबरशिप, ठीक है ना, स्ट्रेंथ की बात नहीं हो रही, टोटल मेंबरशिप की बात हो रही है। मान लेते हैं टोटल मेंबरशिप कितनी है, फॉर एग्जांपल बता रहा हूं, एग्जैक्ट आपको देखनी पड़ेगी। मान लेते हैं टोटल मेंबरशिप 545 है, ठीक है ना, तो 545 का कितना होना चाहिए, 50% होना चाहिए, तो बट्टा दो कर दो, कितना आया, दो दूनी चार, एक चौदह, दो सत्ते चौदह, दो दूनी चार, और क्या होगा, दो पंजे दस, पॉइंट फाइव आएगा, तो मतलब दो सौ तिहत्तर तो एटलीस्ट हमें चाहिए चाहिए, पहला। दूसरा क्या है, two third of the member of the house present and the voting, and है मतलब ये प्लस जिस दिन जिस दिन क्या है इस पे चर्चा होगी और वोटिंग होगी उस समय जितने लोग प्रेजेंट हैं और जितने लोग वोटिंग करे हैं उनका टू बाई थर्ड भी होना चाहिए। तो भैया देखो, मान लेते हैं उस दिन 545 में से 500 लोग ही क्या करे, वोटिंग करी, 500 लोग ही आ पाए, तो भैया 500 का टू बाई थर्ड कर दो, टू बाई थर्ड कितना होगा, कितना होगा, पांच दूनी दस, हजार कर लो भैया इसको, बट्टा तीन कर लो, तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, क्लियर। तो भैया इसका मतलब क्या हुआ कि आपको 333 जो है क्या हुआ था वहां पे, क्या हुआ इसका टू बाई थर्ड, क्लियर। तो इसका मतलब क्या है कि ये एंड है, मतलब दोनों कंडीशन आपकी पूरी होनी चाहिए तब जाके स्पेशल मेजॉरिटी आएगी, और स्पेशल मेजॉरिटी लाना क्या है, छोटी मोटी बात नहीं है। समझ में आ गया। अब इस केस में क्या है, 333 आ गया है मान लो, तो इसका मतलब क्या हुआ, पहली वाली कंडीशन क्या थी, 50% of total membership, total membership कितने पे आ रही थी, 50%, 273, मतलब 333 ऑलरेडी ज्यादा है, तो मतलब पहली कंडीशन हो रही है और दूसरी कंडीशन भी हो रही है, तो मतलब इस वाले केस में क्या हो जाएगा, स्पेशल मेजॉरिटी लग जाएगी। अब आप सोच रहे हो कि सर हमें बिल्कुल समझ में नहीं आया, तो मैं एक और कंडीशन से बता रहा हूं। ये तो हमेशा फिक्स रहेगा, टोटल मेंबरशिप मान लो दो सौ पाँच सौ पैंतालीस है तो 273 से ऊपर ही होना चाहिए तभी वो बिल पास होगा। जैसे इसमें 273 से ऊपर आ रहा था, मान लेते हैं टोटल मेंबरशिप इतनी थी, लेकिन उस दिन जो है वोटिंग करने मात्र जो है आपके 300 जने आए फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, 300 जने वोटिंग करने आए तो उसका टू बाई थर्ड कितना होगा, कितना होगा, 200, तो भैया अभी पास नहीं होगा, क्योंकि स्पेशल मेजॉरिटी के लिए कितना है, 273 होना चाहिए, तो 200 है, अभी स्पेशल मेजॉरिटी होगी नहीं, यानी कि बिल पास हुआ नहीं माना जाएगा। समझ में आया? मान लेते हैं 400 लोग आए वोटिंग करने उस दिन, क्योंकि दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए, प्रेजेंट एंड वोटिंग। 400 का दो टू बाई थर्ड कर लो भैया, क्लियर। तो कितना हुआ, आप इसे करोगे चार दूनी आठ, आठ सौ बट्टा तीन, तीन दूनी छः, सात आठ बीस, तीन छिक्का अट्ठारह, दो सौ छियासठ समथिंग आएगा। कितना चाहिए, 273, अभी भी पास नहीं होगा, सोच लो। तो इसका मतलब ये कितनी टफ कंडीशन है कि आपको हाउस में जितने लोग हैं उनको ज्यादा से ज्यादा लोगों को लाना पड़ेगा उस बिल को पास कराने के लिए। तभी देखो 400 में भी नहीं छुपा रहा है, 260 समथिंग आएगा, 200 कितना चाहिए, 73 चाहिए। समझ रहे हो ना मेरी बात? अगर किसी भी पार्टी ने बायकॉट कर दिया तो क्या होगा, टोटल मेंबरशिप तो हमेशा इतनी रहेगी, लेकिन उस दिन जो प्रेजेंट करें रहेंगे और जो वोटिंग करेंगे उनकी संख्या कम हो जाएगी, और जब कम हो जाएगी तो ये वाला आंकड़ा आ ही नहीं पाएगा। इसलिए जो है भैया संविधान को, constitution को अमेंडमेंट करना छोटी मोटी बात नहीं है। स्पेशल मेजॉरिटी क्राइटेरिया लगा रखा है और एंड लिखा हुआ है, मतलब दोनों चीजें कंडीशन पार होनी चाहिए। क्या इन एग्जाम्पलों से आपको समझ में आ गया? ठीक है, अब आप ऐसे खुद से कैलकुलेशन कर सकते हो, समझ में नहीं आया तो कमेंट बॉक्स में लिख देना। अब है if the bill seek to amend the federal provision. दूसरी कंडीशन इसमें एक टफ और ये लिख रख दी है कि अगर आप संविधान को अमेंड करना चाहते हो और उसमें कुछ भी फेडरल प्रोविजन से छेड़छाड़ हो रही है तो भैया आपको 50% स्टेट का क्या चाहिए, रेटिफिकेशन चाहिए। मतलब 50% ऑफ टोटल स्टेट हाँ बोलने चाहिए कि भैया आप क्या कर सकते हो, इसको पारित करवा सकते हो, तभी वो बिल पास होगा। The bill seek to amend the federal provision of the constitution, it must rectify by the legislature of the state by a simple majority. जैसे कि भैया अब जो है जम्मू एंड कश्मीर स्टेट रहा नहीं, तो अब जितने भी टोटल स्टेट हैं, ठीक है ना, उन स्टेटों का 50% मतलब 14 राज्य, 14 राज्य की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में उस बिल को पास करने के लिए सिंपल मेजॉरिटी में हाँ होनी चाहिए। समझ में आया? और जब 50% स्टेट बोल देंगे हाँ, तभी वो भैया क्या होगा, लोकसभा और राज्यसभा में अलग-अलग जगह स्पेशल मेजॉरिटी से पास होगा। समझ में आया? याद रखना क्या, अगर फेडरल प्रोविजन है। फेडरल प्रोविजन क्या होता है मैंने ऑलरेडी आपको बता रखा है, नहीं तो मैं आपको एक, एक लेक्चर बना के दे दूंगा। फेडरल प्रोविजन का मतलब ऐसा प्रोविजन जिसमें क्या है, स्टेट का, राज्यों का हित भी क्या है, निहित है, वो कहलाते हैं फेडरल प्रोविजन। जैसे सुप्रीम कोर्ट की पावर कम ज्यादा करना, हाई कोर्ट की पावर कम ज्यादा करना, प्रेसिडेंट इलेक्शन किस तरीके से होता है उसको बदलना, क्योंकि प्रेसिडेंट के इलेक्शन में स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली भाग लेती नहीं लेती। तो इस तरह के कुछ प्रोविजन हैं जिनके लिए हमें अगर करना है तो क्या चाहिए, 50% स्टेट का क्या चाहिए हमें, क्या चाहिए, रेक्टिफिकेशन भी चाहिए। इसका रिसेंट एग्जांपल अगर हम देखें जीएसटी, जीएसटी जब हम लाए थे तो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट था और उसमें हमें 50% स्टेट की मंजूरी चाहिए थी, इसलिए ये बहुत दिनों से अटक रहा था। और जब 50% स्टेट ने हाँ बोला तो देखो जीएसटी कितनी जल्दी बिल पास हो गया, हो गया कि नहीं हो गया? तो उसका फाइनेंस एग्जाम्पल जीएसटी था। आगे बढ़ो, जब दोनों सदनों ने स्पेशल मेजॉरिटी से, लोकसभा और राज्यसभा ने स्पेशल मेजॉरिटी से ये बिल पास कर दिया, तो ये प्रधानमंत्री नहीं राष्ट्रपति के पास, किसके पास, राष्ट्रपति के पास, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास जाएगा उनकी रजामंदी के लिए। और इसमें एक चीज याद रखना, यहां पे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को अपनी एसेंट देनी पड़ेगी, ये नहीं कि वो विदहोल्ड कर लें, कोई वीटो पावर नहीं। समझ में आया? यहां पे क्या है कि प्रेसिडेंट मस्ट, मतलब देनी है तो देनी है उनको अपनी assent to the bill. He can neither withhold his assent, वो कुछ हाँ या ना कहने से मना भी नहीं कर सकते, nor the return the bill, ना उससे दोबारा लौटा सकते हैं कि भैया दोबारा सोच के बताओ। अब आपको कॉमन सेंस से सोचो, मैंने आपको स्पेशल मेजोरिटी निकालना सिखाया, कितनी तगड़ी मुश्किल से वो लोकसभा और राज्यसभा से पास हुआ होगा जैसे तैसे, प्रेसिडेंट साहब कैसे उसको कह सकते हैं कि दोबारा रिकंसिडर करो, समझ में आया? तो ये मजाक वाला खेल नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हो रहा है, तो प्रेसिडेंट साहब के पास कहीं से कहीं तक पावर नहीं है कि भैया अपनी एसेंट को विडहोल्ड कर दें या क्या करें, उसको दोबारा सोचने के लिए लोकसभा या राज्यसभा में भेज दें। ये बात जरूर याद रखना, समझ में आया? तो प्रेसिडेंट को क्या करनी है, अपनी एसेंट देनी है तो देनी है, और जब प्रेसिडेंट अपनी एसेंट दे देंगे तो वो बिल क्या बन जाएगा, एक्ट बन जाएगा, और कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट क्या हो जाएगा, प्रभावी हो जाएगा। सिंपल सी बात, समझ में आ गया? यहां तक क्लियर है सभी को? अब आपको क्या करना है, अब आपको लक्ष्मीकांत किताब में जाके देखना है, जितना मैंने पढ़ाया उतनी चीजों को तो अंडरलाइन करनी है। अब उसके बाद संविधान में कौन-कौन से ऐसे प्रोविजन हैं जो केवल सिंपल मेजॉरिटी से हो सकते हैं, या कौन-कौन से ऐसे प्रोविजन हैं जिनके लिए स्पेशल मेजॉरिटी चाहिए, या कौन-कौन से ऐसे प्रोविजन हैं जिनके लिए स्पेशल मेजॉरिटी प्लस 50% स्टेट की रेटिफिकेशन चाहिए सिंपल मेजॉरिटी में। समझ में आ गया? ये तीनों में कौन-कौन चाहिए आपको खुद से नोट करने हैं। अब इसमें देखो कि जो हमारा 368 है आर्टिकल, वो सिंपल मेजॉरिटी वाले की बात नहीं करता है। हमेशा याद रखना कि जो हमारा 368 आर्टिकल है वो दो तरह के अमेंडमेंट की बात करता है। पहला अमेंडमेंट जो लोकसभा और राज्यसभा दोनों से स्पेशल मेजॉरिटी से अलग-अलग पास हो, पहली चीज।
और दूसरे टाइप के अमेंडमेंट की बात करता है जहां पे स्पेशल मेजॉरिटी चाहिए होती है लोकसभा और राज्यसभा में तो चाहिए चाहिए, लेकिन उसके साथ साथ 50% स्टेट की रेटिफिकेशन चाहिए सिंपल मेजॉरिटी में। याद रखना लोकसभा और राज्यसभा तो हमेशा स्पेशल मेजॉरिटी की बात करेंगे, लेकिन स्टेट क्या करेंगे, सिंपल मेजॉरिटी से 50% स्टेट क्या कर दें, हाँ कर दें। 50% ज्यादा कर दें तो और भी अच्छी बात है, लेकिन 50% से कम ना हो। समझ में आया? तो ये दो तरह के ही अमेंडमेंट की बात करता है। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा स्पेशल मेजॉरिटी तो सिखा दी भैया, सिंपल मेजॉरिटी भी सिखा दो। सिंपल मेजॉरिटी कुछ नहीं होती, सिंपल मेजॉरिटी का मतलब 50% से ज्यादा होना चाहिए। मान लेते हैं किसी स्टेट की स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में कितने सदस्य हैं, 200 सदस्य हैं, ठीक है ना। अब ये 200 सदस्य जो हैं ये वोटिंग करते हैं, तो इसका 200 का 50% कर दो, मतलब 2 से भाग दे दो, 100 आता है एग्जैक्ट, तो 50% का मतलब कितना हो गया, उससे ज्यादा 101 लोगों की हाँ चाहिए, सिंपल सी बात। 400 लोग हैं तो 201 की चाहिए, 50% से एक ज्यादा सिंपल मेजॉरिटी। क्लियर? सिंपल सा फार्मूला सिंपल मेजॉरिटी को निकालने का। क्लियर है? तो और भी चीजें होती हैं, effective majority, simple majority, absolute majority, ये मैं सब आपको किसी दिन बता दूंगा, अभी बताऊंगा तो ज्यादा कंफ्यूजन करोगे। समझ में आ गया? तो इस तरीके से दो है, याद रखना 368 में यही दो तरह के अमेंडमेंट का वर्णन मिलता है, ना कि किसी और सिंपल का। समझ में आ गया? ठीक है, याद रखना, इसको गलत मत करना कभी भी। तो मेरे ख्याल से यहां तक अमेंडमेंट में हो गया बहुत। बस आपको अब क्या करना है, तीन तरह के जो कर रहे हैं, जो मैंने आपको होमवर्क दिया है, उन तीनों की लिस्ट बनाओ, ये चैप्टर खत्म। अब इसके अलावा जो है देखो कितना बड़ा बड़ा लिख रखा है, प्रीलिम बूस्टर, इसकी दो क्लासेस हो चुकी हैं, आज तीसरी क्लास होगी। रोज 7 बजे ये बैच होता है, आप इस बैच में जुड़ जाओ, आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। जो बच्चे कहते हैं 4 नंबर 5 नंबर से प्रीलिम रुक रहा है, आप लोगों के लिए मैंने एक नया बैच लगा दिया है प्रीलिम्स का। बहुत कहते थे कि सर नया बैच आएगा तो बता देना, तो ये नया बैच आ चुका है, आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। 12 महीने की फीस है 6300 रुपये और 24 महीने की फीस है 7550। ठीक है, आपको क्या करना है, Referral Code यूज करना पड़ेगा सब्सक्रिप्शन लेने से पहले, capital M K S L I V E. इससे क्या करोगे, आप मेरे सारे कोर्स से जुड़ सकते हो, एक नहीं अनेक कोर्स लगा रखे हैं मैंने आपके फायदे के लिए। आप चाहे प्रीलिम्स की तैयारी करना चाहो, चाहे आप मेंस की तैयारी करना चाहो, चाहे आप ऑप्शनल की तैयारी करना चाहो, चाहे आप ऑप्शनल की आंसर राइटिंग करना चाहो, चाहे आप मेंस में G S 1 2 3 4 की आंसर राइटिंग करना चाहो, सारे बैच लगे पड़े। एक ही बार आपको 12 या 24 महीने का सब्सक्रिप्शन लेना है, सारे बैच देख सकते हो। और इस 12 महीने या 24 महीने में और भी मेरे जितने भी सारे कोर्स आएंगे आप सब में देख सकते हो। समझ में आया? जब तक आपका टाइम पीरियड वैलिड है। जैसे आज कितनी तारीख हो रही है, मान लेते हैं आज 6 मई 2020 है, 12 महीने का सब्सक्रिप्शन ले लोगे तो 5 मई 2021 तक आपको वैलिड टाइम पीरियड मिल जाएगा। अब 2021 5 मई तक मेरे जितने भी कोर्स आएंगे, ऑब्वियस है ये कोर्स जल्दी खत्म हो जाएंगे। ये बैच जो है छियासठ सेशन का है, अब इसके बाद और भी बैच आएंगे, समझ में आया? तो वो सारे बैच आप देख सकते हो। बस याद रखना कि जब आप जो है सब्सक्रिप्शन का 12 या 24 महीने चुनते हो तो नीचे एक बॉक्स में Referral Code लिखा आता होगा, तो उस Referral Code में क्या लिखना है, ये कैपिटल में MKSLIVE, उसके बाद इसको अप्लाई करना है। जब नीचे लिखा हुआ आ जाए your referral code successfully applied, उसी के बाद फीस जमा करनी है। काफी बच्चे गलती करते हैं कि सीधे क्या करते हैं, 12 और 24 महीने को टिक करते हैं और सीधे फी पेमेंट करते हैं। गलत, आपको 10% डिस्काउंट भी नहीं मिलेगा और आप मेरी क्लास से डायरेक्ट जुड़ भी नहीं पाओगे। Referral Code का मतलब ये होता है कि आप मेरे से पढ़ना चाह रहे हो, मेरे कोर्स में आना चाह रहे हो, समझ में आ गया? और 10% डिस्काउंट तो मिलता ही मिलता है। तो सबसे पहले चुनने के बाद जो है सीधे क्या करना है, Referral Code के बॉक्स में MKSLIVE कैपिटल में लिखना है, उसको अप्लाई करना है। जब नीचे लिखा हुआ जाए your referral code successfully applied, तब जाके आपको क्या करना है, फीस को पेमेंट करना है। किसी भी माध्यम से पेमेंट कर सकते हो, और क्रेडिट कार्ड है तो आपकी ईएमआई भी बन सकती है। और ईएमआई जो है विदाउट इंटरेस्ट है, मतलब महीने का 500, 600 या 400 रुपए जितना भी चाहो आप, 6 महीने की बनाना चाहो, 3 महीने की बनाना चाहो, 12 महीने की बनाना चाहो, आप बना सकते हो अपनी सुविधा के अनुसार। क्लियर? तो थैंक यू वेरी मच। ये सारी चीजें आपको तिरसठ सौ रुपये मिलनी है, पूरा प्रीलिम्स, पूरा मेंस, ऑप्शनल और इंटरव्यू असिस्टेंट, प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज, मेंस की आंसर राइटिंग, ऑप्शनल की आंसर राइटिंग, इन सब की कॉस्ट लगाना काफी लाखों रुपए में आती है इसकी, ठीक है। केवल तिरसठ सौ रुपए में पढ़ के जा रहे हो और 12 महीने का पचहत्तर सौ पचास रुपए में पढ़ के जा रहे हो विथ क्वालिटी एजुकेशन, जिससे आपका सिलेक्शन 100% हो सकता है। तो आई होप आप प्लस में जुड़ेंगे मेरे से, क्लियर। और प्लस में हम रोज क्या करेंगे, क्लासों को अच्छी तरह से करेंगे। तो ये आपका क्या है, Unacademy है, आप इसको सब्सक्राइब करो। काफी लोग, इवन सेलेक्टेड लोग, ठीक है, मेरे बैच में जुड़ रहे हैं, जिससे कि वो इस बार डीवाईएसपी या डीवाई कलेक्टर बन सके। ऑलरेडी अपर पीसीएस की बात कर रहा हूं, लोअर पीसीएस के तो बहुत सारे बच्चे हैं मेरे पास, अपर पीसीएस तक के बच्चे जुड़ रहे हैं जो ऑलरेडी क्या है, पीसीएस अधिकारी हैं, तो आपको भी जुड़ना चाहिए। इससे आप मेरी क्लास का क्वालिटी का लेवल पहचान सकते हो कि भैया वो ऐसे तो है नहीं जो ऑलरेडी बना हुआ है कि वो हर किसी, अ, क्या कहते हैं कि क्लास ज्वाइन कर लें और फी भी पेमेंट कर लें। अगर वो फी पेमेंट कर रहे हैं, क्लास कर रहे हैं, तो मतलब क्या उनको कुछ मिल रहा है एक्स्ट्रा, समझ में आया। और जब वो आ सकते हैं तो आप भी क्या हो, आना चाहिए इस कोर्स में। Thank you very much, have a good day and God bless you.